बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबने strawberry का जूस बना लिया था तो मैंने कहा मैं क्यों पीछे रह जाऊँ, मैंने कहा चलो मैं भी बना लेती हूँ। तो हमारे तरफ तो strawberry आती भी थोड़े टाइम के लिए, बस महीना भर होती है फिर ग़ायब हो जाती है। तो ये मैंने बड़ा ज़बरदस्त सा जूस बनाया है। ये देखें लाल लाल strawberry ली है, अच्छे से इसको मैंने वाश कर लिए और साथ में पाँच छः खजूरें ले ली हैं। strawberry भी अच्छी है तो खजूरें भी ताकतवर हैं। आज का रमज़ान चल रहा है तो रमज़ान हो या रमज़ान के बगैर strawberry का जूस तो आपको लगता नहीं, आपको पता है लगता ही अच्छा है हर बंदे को। और साथ में खजूरें डली हुई हैं तो फिर तो बात ही कुछ और है। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर किया कर दे और साथ में बेल आइकन को दबा देंगे जो नई आने वाली वीडियो है वो बआसानी आप सब लोगों को मिल सके। आजकल वीडियो पे कोई भी व्यूज़ नहीं आ रहे, कोई देखने वाला नहीं है। मैं सबकी वीडियो पे जाती हूँ और सबके कमेंट्स भी करती हूँ, फिर भी व्यूज़ नहीं आ रहे। तो थोड़ा सा तावन करें, हमें भी टाइम दें। ये मैंने एक जग ले लिए, अब इसमें मैं strawberry डाल देती हूँ और साथ में खजूरें भी डाल देती हूँ। थोड़ी सी चीनी डालूँगी। मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने खजूरें डाली हैं तो मीठा थोड़ा कम ही रखा है। आप अगर मीठा नहीं ले रहे तो बिल्कुल भी ना डालें, वैसे भी खजूर मीठी होती है तो उससे भी अच्छा फ्लेवर आता है, जायका आता है। मैंने थोड़ी सी डाल दी है क्योंकि strawberry ज़्यादा थी तो फिर दूध दूध भी ज़्यादा डालना है, इस वजह से मैंने थोड़ी सी मीठा डाल दिया है। अब ये मैंने दूध डाल लिया है। अब इसको दो तीन मिनट के लिए इस तरह ही रहने दूँगी, थोड़ी खजूर हल्की सी नरम हो जाए तो फिर इसका जूस बनाएंगे।
चलें अब इसका जूस बना लेते हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये हमारा जूस तैयार हो गया है। ये ताकत ख़जाना भी है, सेहत के लिए भी अच्छा है। बच्चे बड़े सब शौक़ से पीते हैं। आप भी ज़रूर बना कर पिएँ और हमें भी कमेंट्स में बताएँ कि आप लोगों को कैसा लगा। ये देखें माशाल्लाह कितना अच्छा पिंक पिंक कलर, देखने में भी अच्छा है, पीने में भी अच्छा है। गाढ़ा गाढ़ा सही मज़े का बना है। ये देखें माशाल्लाह, अल्लाह की शान, उसकी नियामतें, उसकी बरकतें जो हमें अता करता है, इतनी सारी नियामतें। अल्लाह रमज़ान के लिहाज से हर किसी को हर नियामत अता करे। गैब के ख़जाने से हर घर की इफ्तारी में बरकत डाले और हमारे मुल्क के हालात अच्छे करे रब्बुल आलमीन। मुल्क के हालात अच्छे होंगे तो हमारे भी अच्छे होंगे। मुल्क के हालात नहीं अच्छे हुए तो हमारे कहाँ से अच्छे होंगे। तो इसलिए हमें इफ्तार के टाइम अपने मुल्क के लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमारे मुल्क पे रहम करे और इस महंगाई को थोड़ा कम करे रब्बुल आलमीन। कोई ऐसा हुक्मरान आए जो इस महंगाई पे काबू पा सके।